गुड मॉर्णिंग दोस्तो हर्ष क्रिप्टो सोबड में आप सभी मेरे दोस्तों का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा अल्टेडी तीन ऐसे बड़े क्रिप्टो प्रोजेक्स पे वर्क कर रहा हूँ जो कि मेरे ओडियंस के लिए बह रहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में इंट्रेस्टेड डालके सिर्फ मेंशन कर दीजे तो तीनों प्रोजेक्स तुरण शॉर्ट करके आपके लिए बैक टू बैक अप्लोड कर दूंगा सबसे खास बात यह है कि तीनों की तीनों प्रोजेक्स बहुत ज्यादा जिनेन ह साथ साथ सपोर्ट भी मिलते रहेगा तो आज मैं शॉर्ट लाइव भी कंड़क करने वाला हूँ क्यूंकि आज संडे है और हर संडे को मैं लाइव कंड़क करके मेरे सभी दोस्तों के सवालों के जवाब यहापे डाउट से आपे क्लियर करनी की कोशिश हमें सासे करते आ हूँ तो आज भी करूँगा तो अगर आपने अभी तक बेल आइकन प्रेस नहीं किया रहेगा तो इंपोर्टन अपडेट आपसे चूटे ना तो बेल आइकन भी प्रेस करना मत बूलना और इंफोर्मेशन अगर आपको अच्छे लगती है तो वीडियो को ज़रूर लाइ मैं फ्यूचर ट्रस्ट वालेट से सर्च किया तो बहुत सारे वीडियोस यहाँ पर अवेलेबल हो जाते है तो कही सारे दोस्तों के मुझे इसके रिगारिंग कमेंट बॉक्स में कमेंट आ रहेते पिछले चार पाच-छे दिनों से तो ट्रस्ट वालेट जैसे की मैं ओपन करता हूँ तो ट्रस्ट वालेट सबसे बेसिक चीज़ में आपको बताना चाहूँगा इसके अबाउट सेक्शन में जाऊँगा थोड़ा बहुत यहाँ पर मतलब मुझे तो इन्फोर्मेशन यहाँ नहीं दिख रहा है कि अबाउट अस में तो इन्फोर्मेशन लिखना च अब लगी यहाँ पर मैं आपसे यह डिसकस करने आया हूँ कि कही सारे वीडियोस में मैंने यह भी देखा कि आप यहाँ पर अगर पाई फ्यूचर से आप सर्च करते हैं तो यहाँ पर आपको पाई का सिंबॉल भी दिख जाता है और फ्यूचर का टोकन करके यहाँ पर श भी आप में से कही सारे दोस्त लोग यह जानना चाहते ही कि यह जो कि पाइफ वालेट पे फॉर्म हो चुका यह फेक है या रियल है तो आप लोगों को भी पता है कि जो कि पाइटर के पाइटोकन से पाइक कोई जो हम कलेक कर रहे हैं तो एक समय के बाद वो एक्चेंज प्ल की कोई टीम का इसके बारे में पाइफ यूचर के बारे में दिखाने वाला हूँ जिसके थुरू आपको समझ में आ जाएगा पता चल जाएगा कि यह फेक है या रियल है तो 12th of August 2020 को पाइटर की कोई टीम ने खुद ने यहा पे अपडेट दिया था तो जो यह से की important update तिल नाव खबरदारी अलट और यहाँ पे एक important message दिया है जिसका में screenshot अभी दिखाने वाला हूँ अगर आपको वीडियो देखना है तो आई बटन में आपको link पिल जाएगा तो आपको यहाँ पे screenshot पे लेके जाओंगा जिसमें आप उन्होंने कहा है कि यह दिखिए 12th network growth, there has been a recent increase of scams claiming to involve Pi मतलब यह कह रहे है कि जैसे कि हमारा जोकी network के वो grow हो रहा है जैसे कि बढ़ता जा रहे है तो वहाँ पे scams जो की है Pi से related वो बढ़ रहे है तो remember that Pi is mined for free but currency not for sale यह currency sell करने के लिए नहीं है यानि कि आप अगर किसी को sell करोगे पैसे देखें तो यह यहाँ पे allow नहीं करता है Pi नेटर का core team के update में यहाँ पे उन्होंने mention किया है we are not affiliated with anyone or any organization claiming to sell Pi जैसे कि trust wallet पे आप check कर पा रहे है यह देखिए Pi फीचर का भी यहाँ पे उन्होंने जिक्र किया है उन्होंने mention किया है जैसे कि Pi future हो गया और any derivatives of Pi मतलब कोई भी Pi से related आप किसी भी exchange platform पे जाओगे अगर वहाँ पे वो form हुआ रहेगा तो यहाँ पे वो बिल्कुल भी यहाँ पे authorized नहीं है Pi नेटर की call team का यहाँ पे कुछ भी relation नहीं है all such sales are unauthorized and may lead to your loss of money और personal data read more about different types of scams जैसे कि trust wallet में हम चेक कर पा रहे है तो Pi future वहाँ पे वो show कर रहे है और totally same to same Pi नेटर का जो की symbol है वो वहाँ पे show कर रहे है तो वो बिल्कुल भी authorized नहीं है वो unauthorized है अगर आप वेसे scam में फ्वस जाते है तो आपको वहाँ पे money का loss तक हो सकता है और आपका personal data भी वहाँ पे gain हो सकता है चूरा सकते है ठीक है तो ऐसे scam से आपको दुर रहना है जैसे कि आपको updates मिलते रहेंगे मतलब Pi नेटर की team आपको update देती रहेंगी पैनेटर के official updates application के उपर तो तुरत हर श्क्रिप्टो सपर्ट आपके support में वीडियो जारी कर देता है तो वैसे ही updates आपको हमेशा से देते आ रहो और आगे भी official content provide करूँगा ये मेरा वादा है बस आप लोगों का support ज़रूरी है अगर अच्छे लगी रहेगी तो लाइक ज़रूर कर देना यारो शेयर करेजिए सब्सक्राइब कीजिए आपके team members को भी aware कीजिए तो